तो जैसे कि अभी आप मेरे हाथ में देख पा रहे होंगे, तो ये मैं हाथ में रखा हुआ हूँ Black अगरबत्ती। और इस Black अगरबत्ती की जो क्वालिटीज़ होती हैं उसे हमें किस तरीके से पहचानना होता है कि इसमें जो एक सही तरीके का जो चारकोल यूज़ किया गया हो या फिर सॉडस्ट जो होती है वो भी अच्छी यूज़ किया गया हो, और एक जो गमिंग कैपेसिटी होती है या इसमें जोस पाउडर यूज़ किया गया हो होगा या फिर इसमें ग्वार गम का यूज़ किया गया होगा। क्योंकि काफ़ी सारे ऐसे लोग जो रेडीमेड लेके अपना काम करते हैं और उनके लिए एक छोटा सा कन्फ्यूज़न जो है बना होता है कि अगरबत्ती की क्वालिटी को हम किस तरीके से पहचान लेंगे। जैसा कि अभी आप मेरे हाथ में देख पा रहे होंगे तो ये है Black अगरबत्ती। और किसी भी चीज़ को अगर हम देखें, देख के अगर ऐसा देख के चलें तो हमें क्वालिटीज़ का अंदाज़ा नहीं लग पाता, हम पता नहीं कर पाते कि कौन-कौन से मटेरियल्स, रॉ मटेरियल्स का यूज़ करके वो बनाया होगा। और इसी के बीच में मैं आपको कुछ चीज़ें बताने वाला हूँ जिससे हम Black अगरबत्ती की जो क्वालिटीज़ हैं उसको समझ सकते हैं और किस तरीके से समझेंगे वो इस वीडियो में आपको पता लग जाएगी। तो Hello friends, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब अच्छे से होंगे। और एक छोटा सा रिक्वेस्ट, अगर आप हमारे channel को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि Agarbatti business से रिलेटेड ऐसी कुछ इन्फॉर्मेशन आपको हमारे channel के थ्रू मिलती रहेंगी। सो, बात करते हैं अपने टॉपिक के ऊपर। जैसा कि पिछले वीडियोस में हमने बात किया था Black अगरबत्ती से रिलेटेड, तो मैंने सोचा कि Black अगरबत्ती से रिलेटेड एक और जो टॉपिक्स हैं जिसके बारे में काफ़ी सारे लोगों के सवाल होते हैं उसके बारे में भी बात कर लिया जाए। तो सामने आप देख पा रहे होंगे ये है Black अगरबत्ती, और इस Black अगरबत्ती की क्वालिटी को पहचानने के लिए आपको दो, दो तीन चीज़ें जो है समझने की ज़रूरत है। सबसे पहले आप देखिए ये है अगरबत्ती, और ऐसे देखने से तो आपको पता नहीं लगेगी कि इसमें क्या-क्या ingredients, materials, charcoal, sawdust, joss powder use किया गया होगा या फिर ग्वारगम यूज़ किया गया होगा, इसकी जानकारी आप नहीं लगा सकते, अंदाज़ा नहीं लगा सकते। तो उसको आप किस तरीके से पहचानोगे? जैसे कि मेरे हाथ में ये स्टिक्स है, तो कुछ स्टिक्स अभी एग्जांपल के लिए मैं आपको आपके लिए निकाल के दिखाता हूँ। जैसे कि एक स्टिक हमने रखी हुई है। तो सबसे पहले एक क्वालिटी को समझने के लिए आपको कुछ कुछ चीज़ों के बारे में ध्यान देनी ज़रूरी है। तो सबसे पहले ये स्टिक्स है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। सबसे पहले मैं एक गमिंग कैपेसिटी के बारे में बताता हूँ।
कि इसे जोस पाउडर से बनाया गया है या फिर ग्वार गम से। सो सबसे पहले आप जानते होंगे कि जोस पाउडर से बनी हुई अगरबत्ती को उच्चतम क्वालिटी की अगरबत्तियां मानी जाती हैं, क्योंकि परफ्यूमिंग करने के टाइम वो लॉन्ग लास्टिंग उसकी और बूस्टिंग जो होती है वो काफ़ी लंबे समय तक रहती है। उसी बीच में जो ग्वार गम से बनी हुई Black अगरबत्ती होती है वो क्वालिटीज़ के मामले में काफ़ी पीछे होती है और ना ही परफ्यूमिंग करने के बाद उसमें से एक अच्छी बूस्टिंग होती है। और ऊपर से इसमें जो ग्वार गम से बनी हुई जो अगरबत्ती होती है उसमें बर्निंग का इशू होता है, डिपिंग रेशियो कम से कम जाता है। तो ऐसी कुछ कुछ जो चीज़ें हैं उसमें प्रॉब्लम्स होती हैं। तो उसका तरीका क्या होगा कि हम कैसे पहचानेंगे कि ये जोस पाउडर से बनी हुई है या फिर ग्वार गम से। तो उसके लिए सबसे पहले ये स्टिक्स है। अब देखिए जो जोस पाउडर होती है तो जोस पाउडर में एक तरीके की वो भी गमिंग पाउडर है, ग्वार गम भी गमिंग पाउडर है। तो जोस पाउडर के बारे में मैं कुछ बताता हूँ। जैसे जोस से बनी स्टिक होगी, जोस से बनी अगर वो अगरबत्तियाँ होगी, जैसे कि आप सामने देख पा रहे होंगे, तो ये स्टिक्स मैंने जोस पाउडर से ही बनाई है। तो जोस पाउडर की कुछ कुछ जो खासियत होती है उसके बारे में बताऊंगा। जैसे हमारी मशीन जब चलती है, मैन्युफैक्चरिंग होकर निकलती है स्टिक्स, तो आप उसको थोड़ी सी ड्राई करोगे, सूखा करोगे और सूखा करने के टाइम में आप देखोगे तो उसमें एक हल्का खुरदुरापन आपको नज़र आएगा जोस से बनी हुई अगरबत्तियों में। तो सामने आप देख पा रहे होंगे। तो इसमें हल्की एक जो थोड़ा सा पास ला के मैं दिखाता हूँ आपको, शायद कैमरे से नहीं दिख पाएगा। अगर आप स्टिक रखे हो तो उसमें कंपेयर करना, अगर आप साथ में रखे हो तो उसको हाथ में लेके ऐसे इस तरीके से स्पर्श करके आपको देखना होगा। तो फर्स्ट आप देखे देखोगे तो थोड़ी सी जो खुरदुरापन होगी ना स्टिक्स में, वो आपको देखने को मिलेगी, हल्की खुरदुरापन होगी जोस से बनी हुई अगरबत्तियों में। और दूसरा चीज़ जो कि फिनिशिंग जो होती है तो इसमें कुछ खास फिनिशिंग आपको देखने को नहीं मिलेगी। मतलब एक जो लाइट वेट जो होता है ना Colour, मतलब हल्का कालापन हम इसे मान सकते हैं, मतलब प्योर काला नहीं होता। जोस से बनी हुई अगरबत्तियों में हल्का आपको भूरापन, मैं कहना चाह, मेरे कहने का मतलब यह है कि जो भूरापन होता है वो हल्का आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि जो पाउडर्स होती हैं, जोस पाउडर होती है वो पूरी तरीके से लाल होती है, जैसा कि आप देखे होंगे। तो ये दो चीज़ें हो गई। तीसरा चीज़ मैं बताऊंगा तो जो स्टिक्स होती हैं, तो स्टिक को हम कुछ इस तरीके से अगर मोड़ें, कुछ इस तरीके से मोड़े तो ये लचीलापन इसमें होती है। आप देखोगे तो इसमें हल्की लचीलापन आपको नज़र आएंगी। तो ये तीन चीज़ें मैंने तीन कैटेगरी बता दी। अब इसमें देखो ग्वारगम अगर आप यूज़ करके बनी होगी ग्वारगम तो उसमें क्या क्या जो है आपको देखने को मिलेगी वो मैं बताता हूँ। सबसे पहले जो मैं बताया था कि जो स्टिक्स होगी तो इसमें ग्वारगम से बनी अगरबत्तियों में, हालांकि ये जोस से बनी हुई है, ये मेरी बनाई हुई अगरबत्ती है, ऐसा मान के मत चलना कि मैं भी ग्वारगम से बनाता हूँ, ऐसा नहीं है। तो ग्वारगम से बनी होगी तो सबसे पहले क्या देखने को मिलेगा कि जो स्टिक्स होती हैं वो काफ़ी जो है चिकनापन दिखने को मिलेगा आपको, पूरा चिकना होगा वो।
जैसा कि कोई चीज़ होती है, जैसे चारकोल को देखे होंगे तो चारकोल का कालापन एकदम बहुत ज़्यादा होता है, तो उस तरीके से होगी और बहुत ही अच्छा फिनिशिंग आपको देखने को मिलेगा। और हल्की सी उसमें चमकपन जो है वो होती है ग्वार गम से बनी हुई अगरबत्तियों में। पहला रीज़न आपको दे दिया। दूसरा रीज़न जो मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ, उसमें आप देखोगे तो डीपिंग रेशियो जो होता है ना वो बहुत कम आएगा। और दूसरी चीज़ मैं बताना चाहूँगा तो एक चीज़ आप नोटिस किए होंगे, जो ग्वार गम से बनी हुई अगरबत्तियाँ होती हैं उसमें डीपिंग रेशियो बहुत ही कम होता है। मिनिमम वन के जी के अंदर वो हंड्रेड ग्राम सोखेगी या तो हंड्रेड ग्राम से थोड़ा ऊपर वन फिफ्टी तक ही सोखेगी, उससे ज़्यादा वो एब्जॉर्ब नहीं करती परफ्यूम। रीज़न ये है कि जो ग्वार गम की जो कैपेसिटी होती है, मतलब जो गमिंग कैपेसिटी की जो पावर होती है ना, वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग होती है। तो उस तरीके से जो चारकोल की जकड़ होती है ना, उसको वो पूरी तरीके से पकड़ के रखती है, जिसकी वजह से वो परफ्यूम नहीं सोख पाती। और उसमें एक रीज़न और होता है बर्निंग का, बर्निंग का काफ़ी ज़्यादा इशू हो जाता है, उसी कारण से Black अगरबत्ती जो है काफ़ी ज़्यादा बुझ जाती है। बीच से स्टॉप बर्निंग की प्रॉब्लम आएगी, लाइट वेट काफ़ी ज़्यादा होगा ग्वार गम से बनी हुई अगरबत्तियों में। और तीसरी चीज़ मैं बताऊंगा, जब वो आप इसको इस तरीके से बैंड करोगे तो उसमें से कट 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 की आवाज़ आएगी। आप एक चीज़ थोड़ा सा नज़र नज़र लगा के आप एक बार सुनिएगा, जो स्टिक्स होती हैं उसमें एक जो जो मुलायमपन होती है ना वो ख़त्म हो जाती है, वो स्टिक काफ़ी स्ट्रांग हो जाती है। जैसे कि ये अभी स्टिक आप देख रहे हो तो थोड़ा लचीलापन है, इसमें टूटने वूटने का कोई प्रॉब्लम है, उसमें कट से आपको टूटने की आवाज़ आएगी। तो कुछ इस तरीके से आपको जो है Black अगरबत्ती की जो क्वालिटीज़ है वो आप पहचान सकते हो कि ये ग्वार गम से बनी हुई है या फिर जोस पाउडर से बनी हुई। तो ये तरीका होता है। और बाकी जो चीज़ें हैं जैसे कि जो सॉडस्ट है, चारकोल है, तो सॉडस्ट और चारकोल में कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता। अगर बहुत पुअर क्वालिटी का चारकोल यूज़ किया गया होगा तो थोड़ी सी बर्निंग का इशू आ सकता है। और जो सॉडस्ट का मात्रा, अगर सॉडस्ट की जो पाउडर होती है, जो पाउडर सॉडस्ट की होती है, अगर वो ज़्यादा मात्रा में यूज़ किया गया होगा तो उसमें से जो है डिपिंग रेशियो काफ़ी ज़्यादा आएगा और उसके साथ साथ जो फॉग होती है ना, जो धुआं निकलने की जो कैपेसिटी होती है वो काफ़ी ज़्यादा होगी। तो चारकोल का मैं इशू बता दिया आपको। और जो सॉडस्ट जो हमारी होती है, अगर वो ज़्यादा मात्रा में मिली होगी तो धुआं बहुत ज़्यादा छोड़ेगी वो और डिपिंग रेशियो काफ़ी ज़्यादा आएगा। तो कुछ इस तरीके से आप जो है Black अगरबत्ती की क्वालिटीज़ को समझ सकते हैं, जान सकते हैं। तो यही था एक छोटा सा टॉपिक आज का, और ये वीडियो मैं ज़्यादा लंबा नहीं खींचना चाहता, बस ये छोटी सी चीज़ें थी। तो इस तरीके से आप इसकी क्वालिटीज़ को समझ सकते हैं, पहचान सकते हैं और जान सकते हैं, ताकि इन फ्यूचर आप कहीं से भी परचेस करते हो, जिस भी तरीके से करते हो, तो आप कुछ चीज़ें देख के अवश्य खरीदें। मिलते हैं अगले किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।